देखो, अभी ना Taarak Mehta show के जो मेकर्स हैं ना, उन्होंने ये चीज़ पूरी तरह से कंफर्म कर दी है कि दिवाली पर दया की Entry होने वाली है और हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, अभी भी काफ़ी लोगों के मन में डाउट है, क्योंकि ऐसा पहली बार नहीं हो रहा जब उन्होंने वादा किया हो कि वो इस टाइम दया की वापसी करवा देंगे, लेकिन नहीं होती। और गाइस, मैंने यहाँ पर एक पोल भी किया था चैनल पर, तो ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट लोगों का ये मानना है कि दया की Entry हो जाएगी, लेकिन फिर भी फोर्टी परसेंट लोगों का यही मानना है कि नहीं, इस बार भी दया की Entry नहीं होगी। अगर दोस्तों दया की Entry नहीं होती तो काफ़ी सारे लोग नाराज़ हो जाएंगे Taarak Mehta show से, और मे बी Taarak Mehta की जो ऑडियंस है वो भी कम हो जाएगी, क्योंकि काफ़ी सारे लोग तो दया की Entry का बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, इसमें कोई डाउट है ही नहीं। लेकिन गाइस, मैं अपनी बात बताऊं तो मेरे को ऐसा लगता है कि दया की Entry दिवाली पर हो जाएगी नवंबर मंथ में, क्योंकि हमने पिछले टाइम में ऐसा देखा है कि Taarak Mehta मेकर्स काफ़ी ज़्यादा नेगेटिविटी से उनका आमना सामना हो रहा है, काफ़ी सारे एक्टर्स ने show छोड़ दिया है और काफ़ी सारे एक्टर्स के साथ उनकी बहुत बुरी कंट्रोवर्सीज भी हुई है। तो ऐसे में दोस्तों वो दया की Entry ज़रूर करवाएंगे। मे बी पोपटलाल की शादी का तो मैं कह नहीं सकता, लेकिन हाँ, दया की Entry इस बार तो ज़रूर हो जाएगी। मे बी दिशा वकानी नहीं आएंगी तो कोई दूसरी एक्ट्रेस तो दया के रोल में आ ही जाएगी। तो हाँ गाइस, मुझे तो ऐसा ही लगता है कि दया की Entry हो जाएगी और मेजोरिटी ऑफ द ऑडियंस को भी यही लग रहा है कि इस बार दया की Entry हो जानी चाहिए। गाइस, आपको क्या लगता है इसके बारे में कमेंट में बताना, और Bollywood Talk को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दो ताकि Taarak Mehta से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप मिस ना कर पाओ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।